कि जो Latest sample paper जो भेजा है सीबीएसई ने इस बार, तो उसी सैंपल पेपर का डिटेल्ड सॉल्यूशन है। हेलो प्यारे बच्चों, तो कैसे हैं आप सब? तो बच्चों आज हम आ गए हैं उस सीरीज में जिस सीरीज का नाम है इस तरह के सवाल आएंगे इस साल। बच्चों ये सवाल जो है आपके जो Latest sample paper जो भेजा है सीबीएसई ने इस बार, तो उसी सैंपल पेपर का डिटेल्ड सॉल्यूशन है। ठीक है, क्या लिखा हुआ है? Detailed sample paper, CBSE sample paper detailed solution. ठीक है, तो physics का जो आपका पेपर आया है उसमें कई सारे चेंजेस करे हैं। क्या क्या चेंजेस करे हैं, वेटेज क्या है चैप्टर्स का, नया पैटर्न क्या है, कितने कितने चॉइसेस मिलेंगी, आपको किस तरीके से प्लान करना है 95% स्कोर करने के लिए। तो ये सारी की सारी जितनी भी चीजें हैं बच्चों, हर एक चीज पे एक पर्टिकुलर वीडियो मैंने बना रखी है कि how to score 95%, ठीक है, कि न्यू न्यू पैटर्न क्या है, कितने क्वेश्चन आएंगे, किस किस सेक्शन में कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, और ये भी बता रखा है कि वेटेज किस किस चैप्टर का वेटेज कितना है। तो सारा का सारा डिटेल एनालिसिस करके हम लोगों ने आपके लिए, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए क्या कर रखा है, अपलोड कर रखी है सारी की सारी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन, आप जाके वहां पे देख सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जब भी कोई नई वीडियो डालू तो आप जाके देख सकते हैं। बच्चों रेगुलर मेंटी क्विज हो रहे हैं मैथ्स physics के, तो आके मेंटी क्विज पे पार्टिसिपेट करो, वहां पे खेलो, वहां पे स्कोर करो और देखो कि तुम्हारी प्रैक्टिस कितनी अच्छी है। ठीक है, और बच्चों Section E करने जा रहे हैं आज अब लास्ट सेक्शन, इसमें हर एक क्वेश्चन फाइव मार्क का है। ठीक है, और इससे पहले की जो चार सेक्शन है बच्चों, हाँ बच्चों चार, क्योंकि पहले सिर्फ और सिर्फ पांच सेक्शन होते, सॉरी चार सेक्शन आते थे A B C D, but इस बार जो है पांच सेक्शन आएंगे, तो ये पांचवा सेक्शन है। और इससे पहले की चार सेक्शन की जो वीडियोस है, जो भी क्वेश्चंस पूछे गए, वो सारे के सारे पूरा का पूरे सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर दिए गए। ठीक है, तो जिन्होंने नहीं देखे हैं, जो नए हैं इस वीडियो पे, वो जाके पहले के भी सेक्शन ए बी सी डी भी जाके देख सकते हैं। ओके, तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं फाइव मार्क का क्वेश्चन। और बच्चों एक सीरीज और चल रही है जिस सीरीज का नाम है इस तरह के सवाल आते हैं हर साल। इस सीरीज में प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन भी हम डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड जो है टॉपिक, उस पर सारे का सारा जितना भी पिछले सालों में क्वेश्चन पूछा गया वो सब के सब वहां पे करा दिए गए हैं। ठीक है, और आपका रे ऑप्टिक्स का भी जो है उसकी भी वीडियोस अपलोड हो रही हैं, तो आप जाके जा सकते हैं, वहां पे देख सकते हैं कि two mark, three mark, five mark question किस तरीके से पूछे जाते हैं सीबीएसई में। ठीक है, तो चलिए बच्चों Section E शुरू करते हैं। बहुत ही बड़ा सेक्शन है, बड़ा सेक्शन क्या, सबसे ज्यादा स्कोरिंग सेक्शन है। एक क्वेश्चन फाइव मार्क का, तो देखते हैं कि किस तरीके से आपसे सवाल पूछे जाएंगे इस बार। तो चलिए देखते हैं, पहला क्वेश्चन देखो क्या है। अच्छा, क्वेश्चन से पहले एक लाइन है, सारे क्वेश्चन इसमें कंपलसरी है और कोई भी जितनी भी चॉइसेस मिलेंगी सारी की सारी आपको इंटरनल चॉइसेस मिलेंगी। ठीक है, मतलब एक क्वेश्चन उसके साथ और। ठीक है, आपको थर्ड सेक्शन, लास्ट सेक्शन की खासियत ये है, अच्छी बात ये है कि इसमें आपको तीन क्वेश्चन मिलेंगे, मतलब 15 मार्क्स का सेक्शन है ये, और हर एक क्वेश्चन के साथ आपको एक और भी मिलेगा। तो कुल मिला के हम इस वीडियो में आज हम छह क्वेश्चन करने वाले, सिक्स लॉन्ग आंसर। ठीक है, लॉन्ग क्वेश्चन। चलिए तो देखते हैं क्या है लॉन्ग आंसर टाइप में।
बच्चों ये सवाल आया हुआ है पहले चैप्टर से, electro electric charges and fields, electrostatics भी आप बोलते हो। तो क्या लिखा हुआ है, state Gauss law in electrostatic. बहुत सिंपल क्वेश्चन कि गॉस लॉ का स्टेट करना है, कर देते हैं। आइए क्या लिखा हुआ है कि गॉस लॉ या Gauss theorem states that the total flux through a closed surface is 1 upon epsilon naught times the net charge enclosed by the surface. क्या मतलब है कि टोटल फ्लक्स जो है किसी भी सरफेस से, ठीक है, उसको हम ऐसे भी ले सकते हैं, closed integral of E dot ds is equal to charge enclosed upon epsilon naught, कि उस सरफेस में कितना चार्ज एनक्लोज है उसको मैं वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट से मल्टीप्लाई कर दूंगा। क्या बात समझ में आ गई? इतना सा कहते हैं गॉस, गॉस थ्योरम या गॉस लॉ। नेक्स्ट पार्ट क्या बोला देखो इसका, ठीक है बच्चों, ये थर्टी वन क्वेश्चन है, ये उसका पहला पार्ट है, पहला मतलब ये थर्टी वन क्वेश्चन है, ए बी उसके दो पार्ट है और इसका और भी है, ठीक है, इसका और भी है, वो भी हम करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले हम ये देखते हैं। अगले पे क्या बोला है, show that with the help of suitable figure, एक फिगर बना के, सूटेबल फिगर बना के, that outward flux due to a point charge, outward flux due to a point charge within a Gaussian surface in vacuum is independent of the size और शेप। आपको क्या प्रूव करना है कि गॉस किसी भी एक पॉजिटिव चार्ज से जो आउटवर्ड फ्लक्स जा रहा है, ठीक है, अगर उसके चारों तरफ मैं गॉसियन सरफेस ले लूं तो उसके रेडियस पे या उसके साइज पे डिपेंड नहीं करता, उसकी शेप और उसके साइज पे डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। ये आपको प्रूव करना है। बेसिकली अगर आप यहाँ पे गॉस थ्योरम प्रूव कर दो तो आपका काम बन जाएगा। तो अच्छा आ जाओ देख लेते हैं कैसे करेंगे बच्चों। थर्टी वन का ए पार्ट कर रहे हैं तो हम प्रूव कर रहे हैं गॉस थ्योरम। तो कैसे मानेंगे, हम मान लेते हैं कि पॉजिटिव चार्ज है प्लस क्यू चार्ज, एक पॉजिटिव चार्ज है plus Q, okay, plus Q charge है, तो इससे इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे जा रही होगी, बाहर की तरफ जा रही होगी, ठीक है। तो मैं एक गॉसियन सरफेस अज्यूम कर लेता हूं अपने आप से, एक स्फेरिकल गॉसियन सरफेस अज्यूम कर लेता हूं, स्फेरिकल, ठीक है, स्फेरिकल लग नहीं रहा है इसको, स्फेरिकल बना लेते हैं बच्चों। आराम से करेंगे इस सेक्शन को, हर एक पार्ट को हमने करना है, ठीक है। तो वीडियो अगर आपको स्लो लग रही हो तो आप थोड़ा सा फास्ट करके भी इसको देख सकते हैं। चलिए, तो गॉसियन सरफेस का रेडियस मान लेता हूं आर है, ओके। तो ये आपका हो गया गॉसियन सरफेस, गॉसियन सरफेस, ठीक, ओके। तो बच्चे इसमें से इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन कैसे जाएगी, इस तरीके से। मैं इस पे एक छोटा सा एरिया ले लेता हूँ, छोटा सा सरफेस ले लेता हूँ, छोटा सा छोटा सरफेस एरिया ले लिया, जिसका एरिया वेक्टर भी क्या है, इस तरीके से सरफेस है एक, ठीक है, इसका एरिया वेक्टर भी इस तरफ है, ds छोटा सा वेक्टर, और इलेक्ट्रिक फील्ड ई वो भी इस तरफ है। कैसे? बट एक स्फीयर लिया है, स्फीयर के ऊपर एक छोटा सा सर पॉइंट लिया, छोटा सा एरिया ds, ठीक है। यहाँ से देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड भी बाहर की तरफ जा रही है और एरिया वेक्टर भी बाहर की तरफ जा रहा है, तो दोनों के बीच का एंगल कितना हो गया, जीरो। अगर मैं इंटीग्रेट कर दूं तो मुझे पूरे सरफेस से फ्लक्स मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं flux through this small surface, flux through small surface area क्या हो जाएगा बच्चों बोलो, डी फाई ई, ठीक है, लेट चेंज द कलर, तो d phi E is equals to क्या हो जाएगा, इतने से एरिया से फ्लक्स का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, E D S cos zero, ठीक है, ई डॉट डी एस होता है तो E D S cos zero, okay done. तो क्या हो गया ये आपका, सॉरी यहाँ पे वेक्टर नहीं आना चाहिए क्योंकि मैं सीधा यहाँ पे मैग्नीट्यूड लिख रहा हूँ तो यहाँ पे वेक्टर नहीं आना चाहिए, ओके। तो ई डी एस कॉस जीरो, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका सिंपली हो जाएगा ई डी एस। और electric field due to point charge क्या होता है ये भी लिख लेते हैं, ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught into Q upon R square into D S. तो आ गया, तो ये आपका डी फाई ई आ गया। डी फाई ई का मतलब क्या है कि this is the flux through this small surface. तो मुझे अगर पूरे सरफेस से निकालना है, ठीक है, मुझे अगर पूरे सरफेस से निकालना है तो मैं क्या करूंगा, इंटीग्रेट कर दूंगा। तो total flux, total flux phi E is integration of d phi. बेटा ई कांस्टेंट है, सारी की सारी वैल्यूज फिक्स है, क्यू आर आर भी गॉसियन सरफेस का जो रेडियस अभी आपने फिक्स लिया हुआ है, तो सिर्फ और सिर्फ एरिया पे इंटीग्रेट हो जाएगा। तो क्या बचेगा आपका, बचेगा one upon four pi epsilon naught Q upon R square, और इंटीग्रेशन किस पे जाएगा, डी एस पे, ठीक है। क्लोज इंटीग्रल कर दो, क्लोज इंटीग्रल, ठीक है। तो क्या होगा, डीएस का रेडियस, डीएस जो है क्या है, छोटा सा सर्कल है, और पूरे के पूरे इंटीग्रेट कर दोगे तो स्फीयर का एरिया आ जाएगा। तो स्फीयर का एरिया कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. तो नेक्स्ट वाले स्लाइड पे चलते हैं। तो कितना आ गया ये आपका, phi E is equals to one upon four pi epsilon naught Q upon R square into four pi R square. Four pi R square से four pi R square cancel out हो गया, तो फाई ई कितना आ गया, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो आपने ये प्रूफ कर दिया, आपने क्या कर दिया, आपने प्रूफ कर दिया कि क्या प्रूफ कर दिया कि हाँ ये साइज और शेप पे डिपेंड नहीं करता, किसी भी रेडियस का ले लो, किसी भी रेडियस का ले लो, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे आपने ये चीज निकाल दी, चलिए बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं।
बी पार्ट पे देखो, बी पार्ट में बच्चों क्या बोला गया है, बी पार्ट काफी इंटरेस्टिंग पार्ट है। इसमें क्या बोला है, in the figure there are three infinitely long thin sheets, तीन इनफाइनाइटली लॉन्ग शीट्स, लॉन्ग पतली पतली शीट्स हैं जिनपे सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी है, plus two sigma, minus two sigma और सिग्मा, ठीक है। Give the magnitude and direction of the electric field at a point to the left of the sheet of charge density plus two sigma. मतलब इसके लेफ्ट साइड में, इस वाले, इस वाले सरफेस के लेफ्ट साइड में कितनी नेट फील्ड होगी ये निकालनी है, मतलब ये वाला रीजन, और to the right side of the sheet of charge plus sigma, और इसके ये वाली तरफ। तो जहां जहां मैंने क्वेश्चन मार्क बनाया है वहां वहां आपको क्या निकालनी है, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी। क्या निकालनी है, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड। तो कैसे निकालेंगे बच्चों, बहुत ही सिंपल है। हम तीन प्लेट्स को नाम दे देते हैं शीट को, इसको वन, इसको टू, इसको थ्री, ठीक है। अब इस वाले और इस वाले रीजन में बना लेते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन किधर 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 है। बट ये पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन आउटवर्ड जाती है, तो यहां से इधर जाएगी, क्या हो गया आपका ई वन, ठीक है, ओके। इस वाले तरफ भी ई वन इधर ही जाएगी क्योंकि पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज है इस पे, तो इस तरफ क्या गई ई वन, ठीक है। अब सेकंड वाले प्लेट को देखो, नेगेटिव चार्ज है ई टू, तो इसमें फील्ड लाइंस इनवर्ड आएंगी। मैं बाकी पे भी बना सकता हूँ और बाकी पे नहीं बना रहा हूँ क्योंकि मुझे सिर्फ और सिर्फ यहाँ और यहाँ चाहिए, तो मैं यहाँ का ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। इतना टाइम नहीं लगाना हमें, ठीक है। तो दूसरे वाले के लिए ई टू कितना है, किस तरफ जाएगा, तो आपने इसको ई टू बोल दिया। अच्छा, इधर से कैसे आएगी ई टू, इस तरफ आएगी क्योंकि नेगेटिव चार्ज है, ई टू, ठीक है, इस तरफ आएगी। और इस वाले की तरफ इससे पॉजिटिव चार्ज है तो बाहर जाएगी, इसको ई थ्री बोल दिया क्योंकि इसका नाम थ्री दिया हुआ और यहां से ई थ्री, ठीक है। चलो इस वाले रीजन को नामकरण कर देते हैं, इन सबका कुछ कुछ नाम दे देते हैं। इसको रीजन वन मान लेते हैं और इसको रीजन टू बोल देते हैं, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, आ जाओ। अच्छा बेटा सबकी वैल्यू भी लिख लेते हैं कि प्लेट से, किसी प्लेट से कितनी होती है इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू। अगर ई वन की बात करूं तो ई वन का होगा कितना, two sigma upon epsilon naught. E two का कितना होगा, two sigma upon epsilon naught. मैं वैल्यू नहीं लिख रहा, मैं साइन नहीं ले रहा हूं, I am not considering the sign, I am just taking the magnitude, सिर्फ और सिर्फ मैं मैग्नीट्यूड ले रहा हूं, मैंने डायरेक्शन ऑलरेडी बना दी है, ऑलरेडी बना दी है। अच्छा ई थ्री की बात करूं तो कितना हो जाएगा, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। बेटा बहुत सिंपल है, अगर आप रीजन वन में निकालना है, रीजन टू में निकालना तो बड़ा आसान हो गया। कैसे, थर्टी वन का बी पार्ट, थर्टी वन का बी, बेटा रीजन वन की बात कर रहा हूं मैं, रीजन वन प्रॉपर सॉल्यूशन दूंगा प्रॉपर, ठीक है। वीडियो अगर स्लो लग रही हो तो फास्ट करके देख लेना, जैसे तुम्हारी इच्छा। तो रीजन वन में ई नेट कितना आ जाएगा, हमें क्या क्या पूछा है क्वेश्चन में? हमें पूछा है कि मैग्नीट्यूड भी देना है, डायरेक्शन भी बतानी है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों बतानी है। तो E one, E two, E three, ध्यान से देखो, ई वन जा रहा है इस तरफ, एक डायरेक्शन को पॉजिटिव और एक डायरेक्शन को नेगेटिव ले लो। कैसे? मान लेते हैं, मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं कि सर राइट साइड में, राइट साइड में पॉजिटिव है और इस तरफ है नेगेटिव, ठीक है। अब हो गया क्लियर चक्कर, सारा का सारा प्रॉब्लम सॉल्व। तो मतलब इस तरफ है तो माइनस ई वन और इस तरफ है तो ई टू, ठीक है ना। हमने मान लिया कि एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव, तो ई वन इस तरफ है तो E one negative, E two इस तरफ है तो ई टू पॉजिटिव और ई थ्री इस तरफ है तो ई थ्री नेगेटिव। आ जाओ, minus E one plus E two minus E three, ठीक है भाई। इधर की साइड वाले को नेगेटिव ले लिया और इधर की साइड वाले को पॉजिटिव ले लिया, ठीक है, ओके। क्यों ऐसा क्यों ले रहे हैं बेटा? मतलब आंसर नेगेटिव आया तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इधर हो जाएगी और आंसर पॉजिटिव आया तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इधर हो जाएगी। जैसे करना है वैसे कर लो। तो ई वन की वैल्यू कितनी है? Minus two sigma upon epsilon naught, E two की वैल्यू है two sigma upon epsilon naught और ई वन की वैल्यू है sigma upon epsilon naught, cancel, minus sigma upon epsilon naught. बेटा ये दोनों दे रहा है, क्या दे रहा है? It is saying that region one में मैग्नीट्यूड कितना है? रीजन वन में मैग्नीट्यूड तो हो गया ई नॉट, ई नेट हो गया सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। और नेगेटिव साइन का क्या मतलब है? नेगेटिव साइन का क्या मतलब है? नेगेटिव साइन का मतलब है कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड किधर जा रही है इनसे, इनसे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड किधर जा रही है, इनसे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इस तरफ जा रही है, टुवर्ड्स लेफ्ट। क्या लिखोगे? तो net electric field is towards left, towards left of sheet two sigma, sheet of towards left side of sheet, पूरा लिख देना सरफेस चार्ज डेंसिटी, ठीक है, टू सिग्मा, तो इसके लेफ्ट साइड में। क्लियर? अच्छा, अब रीजन टू की बात करते हैं, आ जाओ, बड़ा सिंपल है, रीजन टू निकालना। रीजन टू की बात करते हैं, ओके यहाँ पे शीट खत्म हो गई, तो चलो यहाँ देख लेते हैं region two, region two, region two पे क्या हो जाएगा ई नेट? बेटा देखो आ जाओ, E one right side, E three right side positive और ई टू नेक्स्ट लेफ्ट साइड तो नेगेटिव, तो क्या हो जाएगा E one plus, sorry E one, E one minus E two plus E three, ठीक है। क्यों? क्योंकि ई टू भी इस, ई वन भी इस तरफ है और ई थ्री भी इस तरफ है और ई टू अपोजिट डायरेक्शन में। तो इसका है two sigma upon epsilon naught, इसका भी है two sigma upon epsilon naught और इसका है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो बेटा कैंसिल आउट होगा, क्या होगा बच्चा? सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। बेटा पॉजिटिव का क्या मतलब है? पॉजिटिव का मतलब है मैग्नीट्यूड तो ये आ गया, पर पॉजिटिव का मतलब क्या हो जाएगा कि it is towards right side. किस तरफ जा रहा है ये? नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ राइट साइड में जा रहा है, तो लिख देंगे right side of sigma towards.
Right side of sigma. Clear? ठीक है, तो ये था आपका थर्टी वन क्वेश्चन का पहला वाला पार्ट, ठीक है, जो पहला पहला और दूसरा पार्ट यहाँ पे हमने कर लिया ए और बी। चलिए तो अगले पार्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट पार्ट पे क्या बोला गया है, नेक्स्ट पार्ट इज इसका और वाला पार्ट देखेंगे बच्चों, और वाला पार्ट, ठीक है, आ जाओ फटाफट से। तो define an ideal electric dipole, given example. Electric dipole का क्या करना है आपने, डिफाइन डिफाइन करना है, वो भी आइडियल। अच्छा देखो बेटा क्या लिखा हुआ है, electric dipole, a pair of equal and opposite charges separated by a distance is called an electric dipole. एक पेयर इक्वल और अपोजिट चार्जेस का, ठीक है, जो एक डिस्टेंस से सेपरेटेड है, ये तो हो गया इलेक्ट्रिक डायपोल की डेफिनेशन। पर आइडियल डायपोल क्या होता है? A dipole of negligibly small size, बहुत ही छोटा, is called electric dipole और point dipole. Negligibly small size का मतलब, ठीक है, अगर मैं किसी डायपोल को ऐसे लिखूं, माइनस क्यू इधर है और प्लस क्यू इधर है और इनके बीच का दूरी कितना है टू ए, इनका बीच का दूरी कितना है टू ए, तो इसका मतलब नेग्लिजिबल साइज का मतलब यह है कि two A tends to zero and Q tends to infinity. ये होती है आपकी, क्या होती है, this is the condition for an ideal electric dipole. क्यों? क्योंकि टू ए इंटू इन्फिनिटी ये टेंड्स टू जीरो और ये टेंड्स टू इन्फिनिटी हो जाएगा तो आपको एक फाइनाइट वैल्यू मिलेगी, आपको एक फाइनाइट वैल्यू मिलती है, ठीक है, फाइनाइट वैल्यू। तो ये होता है बेसिकली, आपने इतना निकला कि it is a dipole of negligibly small size, ठीक है, और कंडीशन भी लिख दोगे तो बात बन जाएगी। पर इसमें एक और चीज पूछे आपको, गिव एग्जांपल। बच्चों हम कौन सा कर रहे हैं, we are doing thirty one question, thirty one, ठीक है, तीसरा थर्टी वन क्वेश्चन कर रहे हैं हम और उसका और पार्ट कर रहे हैं। तो गिव एन एग्जांपल, एक एग्जांपल देने को बोले, यहाँ पे दो दिया बच्चों, एच टू है और एच सी एल, ठीक है, और भी आप जितने भी जानते हो लिख सकते हो, बट ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं, जितना पूछा उतना ही जवाब करो, ठीक है, यही मैं हर बार कहता हूँ। अगर आप मेरी सेक्शन डी वाली वीडियो देखेंगे तो उसमें मैंने बहुत ही बार बार एक ही चीज कही है कि जितना पूछा जा रहा है उतना ही जवाब देना है, उससे ज्यादा नहीं जवाब देने का, ठीक है। अपन को क्या मतलब है, अपन को जितना पूछा जाए उतना ही जवाब देना है, क्योंकि अपन के पास टाइम है कम, तीन घंटे हैं, तीन घंटे में पेपर भी सॉल्व करना है, तीन घंटे में टाइम बचा के पेपर को एक बार रिवाइज भी करना है सॉल्व करने के बाद कि हमने सही से लिखा है या नहीं, कहीं गलती तो नहीं हो गई, ठीक है। चलिए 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 आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्या बोला है, derive an expression for the torque experienced, torque experienced by an electric dipole in a uniform electric field, what is the net force acting on this dipole? ठीक है, तो क्या बोला है आपसे कि टॉर्क दिखाना है कितना एक्सपीरियंस करता है इलेक्ट्रिक डायपोल अगर उसको यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा जाए। बच्चों डेरिवेशन करनी है, आ जाओ फटाफट से देखो। तो डेरिवेशन कैसे कर रहा हूँ देखो फटाफट, इसका बी पार्ट है ना, हाँ बी पार्ट है। तो बच्चों मैंने क्या करा, मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड ड्रॉ कर ली, ये मैंने क्या ड्रॉ कर ली, इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म मतलब इसका मैग्नीट्यूड भी सेम है, हर जगह पे हर पॉइंट पे मैग्नीट्यूड सेम है। तो ये मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड बना दी। अब मैं कलर चेंज करके डायपोल बनाऊंगा। तो डायपोल मैंने क्या बनाया, मैंने एक डायपोल बनाया ये, ये और ये, ठीक है। तो इस पे चार्ज कितना है, प्लस क्यू, इस वाले पॉइंट पे, इस वाले पे कितना है, माइनस क्यू।
अच्छा, दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है, क्या है, टू ए, ओके। और डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन क्या हो गई, डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन इस तरफ होगी, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, ठीक है। ये तो पता ही है ना, डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन इधर होती है, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ। अच्छा बेटे, ये अगर एंगल थीटा बना रहा है यहाँ पे, तो आपको पता होगा ये कितना डिस्टेंस हो जाएगा, ये वाला, this will be two A sine theta. इसकी जरूरत है हमको, तभी निकाल रहे हैं हम, टू ए साइन थीटा, ठीक है। अच्छा, अगर मैं फोर्स की बात करूं, इस वाले चार्ज पर, इस वाले चार्ज पर कितना लग रहा है, तो फोर्स की बात करूं तो फोर्स के लिए अपन ले लेते हैं कोई और कलर, ब्लैक कलर ले लेते हैं। तो बेटा फोर्स इस पर इधर लगेगा एफ, कितना लगेगा क्यू ई, और इस पे किधर लगेगा, इस तरफ, ये भी लगेगा एफ क्यू ई, ठीक है, माइनस क्यू ई। तो नेट फोर्स पूछा था हमसे, net force, what is the net force on the dipole. तो बेटा नेट फोर्स कैसे निकालेंगे, नेट फोर्स कितना हो गया, तो net force is F net is equals to इस वाले चार्ज पे फोर्स और इस वाले चार्ज पे फोर्स कितना हो गया, Q E minus Q E. तो नेट फोर्स तो जीरो निकाल दिया, पहले तो हमने यही बात खत्म कर दी, ठीक है। बट ये जीरो तो है, but they are equal and opposite, but ये टॉर्क क्रिएट करेंगे, कपल क्रिएट करेंगे, इक्वल और अपोजिट फोर्सेस हैं और इनके बीच में एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, तो टॉर्क कितना लगेगा इस पर, टॉर्क का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, torque is equals to either of the forces into perpendicular distance. Either of the force कितना है, Q into E into torque, perpendicular distance कितना है, टू ए साइन थीटा। अगर देखो ध्यान से, भाई एक फोर्स इधर लग रही है और एक फोर्स इधर लग रही है, तो दोनों के बीच का distance two A sine theta. तो Q into two ए क्या होता है आपका डायपोल मोमेंट, और ई साइन थीटा, ठीक है। तो torque is equals to P E sine theta. ये तो हो गया मैग्नीट्यूड की फॉर्म में, अगर इसको वेक्टोरियली लिखना चाहते हो तो torque vector is equals to moment, dipole moment vector is equals to cross E vector, ठीक है। Tau is equals to P cross E, P is the electric dipole moment, okay, of the dipole. समझ गए? तो ये था आपका 31 के और का बी पार्ट। अच्छा, अभी खत्म, खत्म नहीं हुआ है, अभी एक क्वेश्चन और पूछा गया, क्या पूछा है, an electric dipole of 2 centimetre length is placed with its axis making an angle 60 degree respect to the uniform electric field, और टॉर्क भी आपको दिया हुआ है, आपको मैग्नीट्यूड भी बताना है चार्ज का, और ये बताना है कि पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, मैग्नीट्यूड और पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी। आ जाओ इधर देखो बेटा, टॉर्क निकालने का भी क्या फॉर्मूला निकाला, पीई साइन थीटा। अच्छा बेटा, पी के बारे में जान लेते हैं, पी होता है Q into two A, two A is the length between the dipole और लेंथ बिटवीन द चार्जेस या लेंथ ऑफ इलेक्ट्रिक डायपोल। तो हम यहाँ क्या लिख सकते हैं, सिंपली क्यू एल लिख दो, कोई बात नहीं, टू ए लिखो एल लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। तो अपन को क्या चाहिए, Q L E sine theta. तो अपन को चाहिए क्यू, क्यू कितना हो गया, Q is equal to Q, uh, torque upon L E sine theta. बेटा वैल्यू पुट करेंगे, क्या हो गया दिया हुआ है, क्यू कितना है, क्यू नहीं, ई दिया हुआ ten to power five, sine sixty और लेंथ टू सेंटीमीटर और टॉर्क दिया हुआ है एट रूट थ्री। तो मैं वैल्यू पुट कर रहा हूँ, टॉर्क है एट रूट थ्री, लेंथ है टू सेंटीमीटर और टू इंटू टेन की power minus two, electric field है टेन की पावर फाइव और साइन एंगल कितना दिया हुआ है सिक्सटी डिग्री, तो साइन सिक्सटी। ठीक है, तो फटाफट बना लेते हैं इसको। फोर, फोर रूट थ्री अपॉन में ten raise to power three into sine मतलब root three by two, root three by two, root three से रूट थ्री, यहाँ से टू, तो कितना हो गया टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री कूलम। क्या आ गया, टू से टू कटेगा नहीं, ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाना चाहिए। टू यहाँ पे टू, सॉरी फोर, तो फोर इंटू टू यहाँ पे एट हो जाएगा, एट इंटू टेन की power ten raise to power minus three. ठीक है, चार्ज आ गया, इतना ही निकालने को बोला था मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज। दूसरा क्या बोला है, पोटेंशियल एनर्जी। बच्चों पोटेंशियल एनर्जी का रिलेशन क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी फटाफट से देखो, potential energy is, potential energy of electric dipole is, एक तो ये होता है minus of P dot E, P dot E होता है माइनस, तो क्या ही ले रहे हो आप, minus of P dot E, और ठीक है minus of P dot E ही लेते हैं क्योंकि नेगेटिव होते हैं पोटेंशियल एनर्जी, और इसको हम लिख सकते हैं थीटा के टर्म्स में दिए थे तो माइनस पी कॉस थीटा, ये ले लो, कर दो। पी कितना है, पी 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 मतलब Q into L E cos cross A into sixty. ठीक है, कितना निकाला आपने, two eight into ten to power minus three, और एल को कितना लिखा था, two into ten to power minus two, E आपका ten to power plus five और कॉस सिक्सटी मतलब वन बाई टू। तो टू से टू कैंसिल हो गया यहाँ पे, तो आपका बचा minus eight into ten to power minus two minus five plus five. ठीक है, तो ये आपका हो गया minus eight joule. Potential energy कितनी आ गई, माइनस एट जूल। ठीक है, तो यहाँ पे क्या निकालने को बोला था हमको कि फाइंड इट्स पोटेंशियल एनर्जी। ठीक है, हो गया, पोटेंशियल एनर्जी माइनस एट जूल आ गया है, बहुत बढ़िया। तो इसी के साथ हमने बच्चों एक क्वेश्चन पूरा कंप्लीट कर लिया है। एक क्वेश्चन पूरा मतलब थर्टी वन क्वेश्चन का हमने नॉर्मल वाला पार्ट भी कर लिया है, पहला वाला पार्ट, उसका और वाला पार्ट भी हमने कर लिया। पर पेपर में आपको दोनों में से कोई एक ही करना है, पर यहाँ पे तो मैं आपको पूरा का पूरा सॉल्यूशन दे रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं सब कुछ सॉल्व करवा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल क्या है, थर्टी टू, थर्टी टू क्वेश्चन का ए वाला part, derive the expression for current flowing in an ideal capacitor and its reactance when connected to an AC source. बेटा क्या निकालना है, करंट निकालना है और रिएक्टेंस निकालना है जब उसको एक एसी सोर्स से कनेक्ट करा गया, कितना है, V is equals to V naught sine omega t। बहुत बढ़िया। तो बच्चों एक एसी का सोर्स है, तो सॉरी ये कैपेसिटर है सी, और एक एसी का सोर्स है जिसकी सोर्स की वोल्टेज की दी, कितनी दी हुई है, V is equals to V naught sine omega t, ठीक है, ओके। अब हमें क्या करना है, हमें करंट वगैरह निकालना है। तो बेटा पहले तो देखो कि इसका क्रॉस वोल्टेज कितना होगा। भाई जितना इसका क्रॉस वोल्टेज है, जितना इन दोनों एंड पे वोल्टेज है उतना ही यहाँ पे होगा, ठीक है। तो मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे, charge stored on the capacitor is Q is equals to C V, ठीक है, सी इसकी कैपेसिटेंस है, तो चार्ज कितना हो जाएगा, चार्ज आपका हो गया, चार्ज आपका हो गया V naught sine omega t, ठीक है। अच्छा, अब हमें क्या करना है बेटा, Q तो हमने निकाल लिया, बट Q देखा मैंने क्या, Q is a function of time, तो मैं करंट कैसे निकालूंगा, current is equals to, current is equals to D Q by D T, differentiate कर देंगे। अगर D Q by D T कर दूंगा तो क्या हो जाएगा, I is equals to D by D T C V naught sine omega t. तो साइन ओमेगा टी का डिफरेंशिएशन क्या होता है, C V naught sine omega t का डिफरेंशिएशन कॉस ओमेगा टी, और ओमेगा टी को करोगे तो ओमेगा। तो बेटा कुछ इस तरीके से आ रहा है, I is equals to omega C और ये V naught cos omega t, ठीक है, ओके। तो बच्चों यहाँ पे मैं एक चीज क्या लिख सकता हूँ, I is equals to V naught one upon omega C लिख सकता हूँ, ठीक है, हाँ लिख सकता हूँ इसको ऐसे करके वन अपॉन ओमेगा सी। अच्छा, और कॉस ओमेगा टी को क्या लिख सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ sine of omega t plus pi by two. और बेटा इस वाले करंट को, इस वाले को क्या बोलते हैं, peak value. I naught is equals to basically what, omega C V naught is the peak value, peak value of current, ठीक है। तो क्या बन गया मेरा expression, I is equals to I naught sine omega t plus pi by two, आ गया एक्सप्रेशन, आ गया, यही निकालने को बोला था, ठीक है। What is the current flowing in the ideal capacitor, निकाल लिया बच्चों, इतना ही आएगा। क्या देख रहे हैं हम, अगर हम देखें वोल्टेज ओमेगा टी का फंक्शन है और ये साइन करंट किसका है, omega t plus pi by two, मतलब जो आपका करंट जो है omega t plus pi by two और वोल्टेज जो है ओमेगा टी का फंक्शन है। तो यहाँ पे हम क्या क्या समझ रहे हैं कि कैपेसिटिव सर्किट में, इसको जब बोलते हैं कैपेसिटिव सर्किट बोलते हैं, और कैपेसिटिव सर्किट में करंट जो होता है वो लीड करता है और वोल्टेज जो होता है लैग करता है, दोनों का बीच का फेज का डिफरेंस कितना होता है, पाई बाय टू का, ठीक है। अच्छा, तो हमें दूसरा पार्ट क्या बोला, हमें बोला what is its reactance, reactance, ठीक है, रिएक्टेंस भी निकाल लिया बच्चों। ये जो हमने निकाला one upon omega C, one upon omega C, ठीक है, दैट इज द रिएक्टेंस, ठीक है। तो reactance is, reactance is X C that is equal to one upon omega C, ठीक है। और इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं X C is equals to One upon two pi F into C, ठीक है। तो कैसे भी लिखना चाहो आप लिख सकते हो। तो ये हो गया आपका रिएक्टेंस भी आपने निकाल लिया। अब दूसरे वाले पार्ट में क्या बोला है इसके, ये वाला पार्ट कंप्लीट हो गया है। ड्रॉ इट्स फेजर डायग्राम। बच्चों फेजर डायग्राम बनाना बड़ा आसान है, देखो फेजर डायग्राम सीख लेते हैं, बहुत ही बढ़िया फेजर डायग्राम बनाना सीखोगे आज तुम। देखो ये आपने एक्स बोल दिया, इसको एक्स डैश बोल दीजिए, और ये वाला आपका वाई एक्सिस बना लो, ठीक है, वाई। अच्छा, तो अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम यहाँ पे, यहाँ पे हम एक बना देते हैं वोल्टेज ई या वी, वी नॉट, ठीक है। तो ये क्या हो गया, वी नॉट हो गया आपका, वी नॉट पीक वोल्टेज। तो इसके अगर आप परपेंडिकुलर लोगे ना यहाँ पे, तो ये आपको इंस्टेंटेनियस वोल्टेज देगा किसी भी एंगल पे, और यहाँ से यहाँ तक कितना है, ओमेगा टी, मतलब V is equals to V naught sine omega T है ना। तो ये आपका एंगल ओमेगा टी, ये वी नॉट, और यहाँ पे पीक वैल्यू वी, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस निकालोगे तो ये V naught sine omega T ही आ जाएगा। चलिए, तो ये फेजर डायग्राम अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, कितना बनाना है पहले। फिर क्या देखा, फिर हमने देखा कि जो करंट जो है वो पाई बाई टू लीड कर रहा है। पाई बाई टू लीड करने का मतलब क्या है, पाई बाई टू लीड करने का मतलब ये है कि यहाँ से करंट जो है वो छो-, थोड़ा छोटा बनाऊंगा मैं, उसकी जो लेंथ है वो थोड़ी छोटी बनेगी। क्यों? क्योंकि बच्चा देखो V naught upon one by omega C, ठीक है। तो कैपेसिटिव, जो कैपेसिटर होता है आपका वो होता है into ten power minus six something, ठीक है। तो वैल्यू जो है कम आती है, तो करंट आपका वोल्टेज से तो कम होगा, ठीक है। तो मैंने इसका जो है लेंथ कम बनाई है, दैट इज आई नॉट, और यहाँ से यहाँ तक का जो डिफरेंस दिखा दूंगा कितना दिखा दूंगा, pi by two, pi by two, और हमने ये आपने यहाँ पे पीक करंट, ठीक है। तो ये आपका फेजर डायग्राम हो गया। तो ये आपका क्या हो गया, this is your phasor diagram, clear, okay. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज व्हाट, इसका नेक्स्ट पार्ट क्या बोला है, सी वाला पार्ट देखिए, बोले if the resistance is added in series to the capacitor what changes will occur in the current flowing, current flowing in the circuit and phase angle between the voltage and current. बहुत बढ़िया। तो बोला है अगर मैं इसी सर्किट में एक रेजिस्टेंस ऐड कर दूं तो आरसी सर्किट बन जाएगा, ठीक है। इसका सी पार्ट, ये आपका कौन सा पार्ट था, A, this is your A part and this is the B part and here is the C part. Okay, तो सी पार्ट में क्या करा, सी पार्ट में बोला कि हमने एक को रेजिस्टेंस दिया और एक कैपेसिटर दिया, और इसके अक्रॉस क्या लगाया हमने, इसके अक्रॉस लगा दी एक एसी सोर्स, और वो सोर्स कितना है, वही है V is equals to V naught sine omega T, ठीक है। ये सी आपका, ओके। तो बच्चे एक चीज देखो, इसके अक्रॉस जो वोल्टेज की अगर मैं बात करूं, वोल्टेज अक्रॉस दिस, तो वी आर होगा, that is equals to resistance into current, मतलब यहां से यहां तक पोटेंशियल डिफरेंस की बात करें, ठीक है। इसके अक्रॉस क्या हो जाएगा, इसके अक्रॉस हो जाएगा V C, that is capacitive reactance into current, कैपेसिटिव रिएक्टेंस इनटू करंट क्यों? ठीक है, क्योंकि जब भी कैपेसिटर को हम सीरीज में एसी के साथ लगाते हैं तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस जो होता है, जो रेजिस्टेंस ऑफर करता है सर्किट को, उसको बोलते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस। ठीक है, तो अब बेटा इस पे एक और चीज हम ड्रॉ करें दोनों में, तो क्या देखते हैं बेटा, जब भी रेजिस्टिव सर्किट होता है तो जिस तरफ आपका करंट जाता है, वोल्टेज जाती है, उसी तरह आपका करंट भी जाता है, सेम फेज में होता है करंट और वोल्टेज। पर यहाँ की अगर हम बात करें तो बेटा करंट अगर इस तरफ जा रहा है तो वोल्टेज वीसी आपका नीचे आएगा, वीआर और वीसी, तो इन दोनों के बीच में पाई बाई टू का डिफरेंस होता है। पता है ना, अभी बताया था कि करंट जो होता है वो लीड करता है और वोल्टेज होती है लैग करता है। ठीक है, तो इसका फेजर डायग्राम कैसे बनेगा, इन दोनों का फेजर डायग्राम बनाते हैं, ठीक है, और हम सर्किट को सॉल्व करते हैं। तो अगर फेजर डायग्राम ड्रॉ करूं इस वाले सर्किट का, नए वाले सर्किट का, आरसी सर्किट का फेजर डायग्राम अगर ड्रॉ करें हम, तो क्या निकल के आएगा, ये आपका एक्स, ये आपका वाई, और अब हम खींचेंगे लाइन इसमें। तो मान लेते हैं कि ये जो आपका गया है ये दिस इज वी आर, और इसी के अलोंग आपका करंट भी है, इसी के अलोंग आपका करंट भी है, ठीक है। और बेटा इससे पाई बाय टू डिफरेंस पे करंट जिधर है उससे पाई बाय टू डिफरेंस पे क्या मिलेगा आपको, you will get a VC. तो वीसी यहाँ आ गया, दोनों के बीच के एंगल कितने, पाई बाय टू, ठीक। अच्छा चलो बहुत बढ़िया। अब क्या बोला है, अब अगर इनका रिजल्टेंट मैं ड्रॉ करूं तो अच्छा रिजल्टेंट कैसे निकलेगा, रिजल्टेंट कैसे निकलेगा, रिजल्टेंट निकलेगा इस तरीके से, जो आपका क्या देगा ई। और बेटा फेज एंगल क्या होता है, phase angle is the voltage, angle between the voltage and the current, this is phi, ठीक है। ई क्या है, इसको आप वी बोलो, वी आप यहाँ पे वी ले रहे हो, ठीक है, दिस इज वी, और ये क्या हो जाएगा, this angle is what, omega T, ठीक है। तो अगर आप करंट बनाओ तो करंट आपका I is equals to sine omega T plus phi वही निकल के आएगा, ठीक है। चलो वो तो खैर बात की बात है। तो यहाँ पे हमने ये कर लिया। अच्छा तो इस समय क्या मिलेगा सर, इस समय क्या मिलेगा बेटा, अगर किसी भी एक ट्रायंगल में देखो तो हमें मिलेगा वी स्क्वायर, पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे तो V square is equals to this side and this side, मतलब V R square plus V C square, ठीक है, ओके। तो वी स्क्वायर आपका हो गया V is equals to under root of, बेटा वी आर स्क्वायर का मतलब क्या है, current, peak value of current into R का square, I naught square R square. अच्छा इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है X C square I naught square, ठीक है। अच्छा और वी नॉट को हम क्या लिख सकते हैं, वी को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, वी नॉट स्क्वायर लिख सकते हैं, वी नॉट, ठीक है। पीक वैल्यूज क्यों ले रहा हूं यहाँ पे, तो सीधा हम जो ले रहे हैं यहाँ पे पीक वैल्यूज ले रहे हैं, we are taking the magnitudes only, ठीक है, we are taking the magnitudes only.
क्योंकि यहाँ पे ये जितनी भी चीजें हैं सारे के सारे फेजर है, दिस ऑल आर फेजर। अगर आपको ध्यान से दिखाऊं मैं यहाँ पे तो दिस ऑल आर फेजर, ये सारे के सारे फेजर है बच्चों, वेक्टर नहीं है, they are not vectors, they are phasor, ठीक है, rotating vectors, they are sinusoidally varying functions, तो उसको हम फेजर्स बोलते हैं। तो यहाँ पे ये जो है ये आपका इस तरीके से होना चाहिए था, इसकी जगह पे सीधा क्या लिख रहा है, V naught square is equals to V naught R square plus V naught C square, ठीक है। वी नॉट सी का मतलब पीक वैल्यू, इनका पीक वैल्यू जो मैग्नीट्यूड है, तो मैग्नीट्यूड अगर लिखें तो इसका आपको वी नॉट स्क्वायर ही मिलेगा, ठीक है, और इसका आपको हो जाएगा आर आई नॉट, मतलब R square I naught square, और इसका हो जाएगा X C square I naught square, ठीक है। तो रूट कर दोगे और आई नॉट को बाहर ले लोगे तो क्या आ जाएगा, तो V naught is equals to root of under root R square plus X C square, और आई नॉट को बाहर ले लेते हैं तो आई नॉट रूट के बाहर, तो क्या आ गया, this is your I naught is equals to peak value of current is equals to V naught upon under root of R square plus X C square, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे जो ये टर्म आपकी आई है, this term is what, this is, हम क्या बोला है क्वेश्चन में कि अगर रेजिस्टेंस ऐड कर दिया जाए तो क्या चेंज आएगा, what change will occur in the current and the current in the circuit. तो करंट में क्या चेंज आ रहा है, देखो करंट में क्या चेंज आया आपका, यहाँ देखो current is equals to V naught upon R square plus X C square, ठीक है। इसको रिएक्टेंस, इसको इंपीडेंस बोलते हैं, ठीक है, इसको इंपीडेंस बोलते हैं, तो Z से रिप्रेजेंट करा जाता है। तो अगर आप आई नॉट को लिखो तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, अगर करंट आप लिखो तो करंट इस तरफ है और एक्स एक्सिस से एंगल कितना बन रहा है इसका, phi naught phi plus omega T. तो आपका इंस्टेंटेनियस करंट कितना हो गया, current is equals to I naught sine omega T plus phi. अच्छा, दोनों में अंतर क्या है सर, अंतर क्या है, देखो बेटा, जो यहाँ पे निकाला था omega T plus pi by two था, जब आपने रजिस्टर लगा दिया, कोई भी रजिस्टर लगा दिया तो ओमेगा टी प्लस फाइव आ गया। आप बोलोगे सर कैसे आएगी, बेटा इस डायग्राम से आई इस तरफ जा रहा है, I is going this side, ठीक है, तो टोटल एंगल एक्स एक्सिस से यहाँ तक देखे तो ओमेगा टी प्लस फाइव, तो साइन से मल्टीप्लाई कर देते हैं हम कुछ भी। अगर लिखना चाहते हो, अगर इस वी की वैल्यू को लिखना चाहते हो तो v is equals to V naught sine, और देखो एंगल कितना बना रही है ओमेगा टी, ठीक है, तो ऐसे लिख लेते हैं। तो यहाँ तक समझ में आ गया, तो ये आपका आ गया है I naught sine omega T, ये करंट, करंट में चेंज आया है, ठीक है। अच्छा, और क्या बोला है इसमें नेक्स्ट वाले पार्ट में कि फेज एंगल, फेज कितना होगा बेटा, फेज मतलब फाइव निकालना है, तो इस वाले डायग्राम में देखो टेन फाइव क्या हो जाएगा, tan phi is equals to perpendicular upon base, तो बेस क्या है, बेस वी आर, तो tan phi, tan phi is equals to perpendicular is V naught C upon V naught R. तो वी नॉट सी का मतलब क्या हो गया, X naught X, sorry X C into I naught upon में आई नॉट इंटू आर, तो टेन फाइव आ गया आपका एक्स सी अपॉन आर, ठीक है। Capacitive reactance upon Capacitive reactance upon resistance, ठीक है। और कैपेसिटिव रिएक्टेंस की वैल्यू कितनी होती है, that is one by omega C. तो यहाँ पे आप इसको भी लिख सकते हो one by omega C upon R, ठीक है। तो इस तरीके से जो आपका फेज डिफरेंस आ गया है, what is the phase difference, phase angle between the voltage and the current, ये आपने यहाँ पे निकाल लिया, ठीक है। चलिए तो बच्चों इसका जो पहला वाला पार्ट था उसमें, उसमें पहले वाले, अ, जो क्वेश्चन थे, पहला पार्ट, दूसरा पार्ट और तीसरा पार्ट हमने कर लिया है। यहाँ पे जितनी भी चीजें थी वो मैंने कर दिया, यहाँ पे जितना आपको करना था वो सारा का सारा चीजें यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। करंट जो है वो ज्यादा रिड्यूस होगा, उसकी वैल्यू और कम आएगी इस सर्किट में, क्यों? क्योंकि एक और रेजिस्टेंस एडअप हो गया, ध्यान से देखो, ठीक है। वहां पे करंट कितना था, I naught one by omega C था, सिर्फ और सिर्फ एक्स सी था। अगर इसको आप लिखना चाहो तो this is nothing, this is I naught is equals to, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे, यहाँ पे this I naught is V naught by X C था, V naught by X C, ठीक है, V naught by X C, V naught by X C था, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ एक्स सी था। यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे आप देखो आर स्क्वायर भी ऐड हो चुका है, ठीक है, उनका सम होके फिर रूट होके आ रहा है, तो बेसिकली करंट जो है और कम हो जाता है क्योंकि रेजिस्टेंस बढ़ जाती है सर्किट पे, ठीक है। चलिए तो यहाँ तक हमने कर लिया है, ज्यादा इस पे और डिस्कस नहीं करते हैं, अगला पार्ट पे चलते हैं। State the principle of AC generator. AC generator की बात करिए बच्चों, एसी जनरेटर क्या होता है, आ जाओ। एसी जनरेटर का प्रिंसिपल बोला गया है, तो यहाँ देखो बच्चों मैंने पूरा का पूरा यहाँ पे एकदम आपको लिखने की जरूरत नहीं, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो और पूरा का पूरा यहाँ पे सॉल्यूशन मिल जाएगा। ओके, तो शुरू करते हैं। तो चलिए बच्चों देखिए क्या बोला, एसी जनरेटर का प्रिंसिपल क्या होता है बच्चों। Basically it is based on principle of, it is working on the principle of electromagnetic induction. किस पे काम करती है ये? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे काम करती है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन आपने लिख दिया, ठीक है, इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन भी कर देना तो पूरे आपको नंबर मिल जाएंगे। तो क्या है, when a closed coil is rotated in a uniform magnetic field with its axis perpendicular to the magnetic field, मतलब अगर किसी कॉइल को आप मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट कराओ, ठीक है, तो the magnetic flux linked with the coil changes and induced EMF and hence an, hence an induced EMF and hence an current is set up in the circuit. तो जैसे जैसे आप किसी कॉइल को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर मोशन में करा, मोशन में लेके आओगे, रोटेट करोगे, तो उसके अंदर से मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो ईएमएफ इंड्यूस होगी और करंट भी इंड्यूस होगा, करंट भी सेटअप हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका प्रिंसिपल था। ओके, अगला पार्ट में क्या बोला, वर्किंग बोला गया। बेटा वर्किंग देखो, वर्किंग से पहले क्या बोला यहाँ पे क्वेश्चन देखो, और वाले पार्ट में बोला है, ये हमने कर लिया, पर इसमें बोला explain with the help of label diagram. Label diagram करना है, वर्किंग बतानी है और ऑब्टेन करना है relation expression for generated EMF in the coil.
ठीक है, तो जो ईएमएफ जनरेट होगी उसका एक्सप्रेशन भी निकालना है और वर्किंग भी है। बच्चों वर्किंग आप जितना कम करके लिख सकते हो लिख देना, पर यहाँ पे जो है जिस हिसाब से यहाँ पे बोला गया है तो वर्किंग जो है मैंने यहाँ पे पूरा का पूरा बता रखा है आप लोगों को, एक बार देख लो वर्किंग कैसे काम करता है। बेटा ये लेबल डायग्राम है, एक बार इसको डिस्कस कर लेते हैं। ये दिस इज आर्मेचर कॉइल, एक कॉइल है इसको आर्मेचर कॉइल बोला जाता है, and this is axis of it. इसका बीच में से जो एक्सिस पार हो रही है, ठीक है, एक्सिस है, इस एक्सिस पे घूम रही है, ठीक है, कॉइल ऐसे घूम रही है, और ये these are field magnet, ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहे हैं यहाँ से। अब कॉइल का एक एंड को आपने एक ब्रश से कनेक्ट कर दिया, इनको क्या बोलते हैं, ब्रशेस। ये जो है ये आप देख रहे हो, दिस इज ब्रशेस, ब्रश, ठीक है, दीज आर ब्रशेस, ठीक है। अच्छा, और ये स्लिप रिंग्स होती हैं। तो यहाँ से एक एंड को आपने एस वन स्लिप रिंग में कनेक्ट कर दिया, अगर डायग्राम को आप ध्यान से देखो दिख रहा है, और दूसरा वाला जो है यहाँ से आता हुआ यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है एस टू में, ठीक है, और फिर आपने यहाँ से लोड पे कनेक्ट कर दिया। तो जैसे जैसे घूमता है वैसे वैसे ये भी घूमते हैं, ठीक है, तो आपकी जो पोलैरिटी वो चेंज होती रहती है, चेंज होने लगती है, कभी बी वन पॉजिटिव, कभी B two negative, B two positive तो B one, B one negative, इस तरीके से जो है पोलैरिटी चेंज होती रहती है, ठीक है। अच्छा, तो इसकी वर्किंग को आप थोड़ा पढ़ लेते हैं। क्या बोला है कि मैं यहाँ पे बता देता हूं कि सपोज जो पी क्यू आर एस है ऐसे रखा हुआ है इस तरीके से, तो एक बार कॉइल ऐसे घूम जाती है, कॉइल ऐसे घूम जाएगी तो पी क्यू आर एस नीचे आ जाएगा और आर एस ऊपर आ जाएगा। तो यही लिखा हुआ है कि मान लेते हैं कि कॉइल जो है क्लॉकवाइज घूम रही है, let us it is rotated in the clockwise direction, तो पी क्यू जो है डाउनवर्ड चला जाएगा और एस आर अपवर्ड आ जाएगा, पी क्यू जो है नीचे चला जाएगा और एस आर जो ऊपर आ जाएगा। और जब भी कोई किसी मैग्नेटिक फील्ड में कोई कंडक्टर मूव करता है तो उस पर क्या लगता है, उसमें होती है ईएमएफ इंड्यूस, और उस इंड्यूस ईएमएफ की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं हम, फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल से, फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल से। तो according to Fleming right hand rule, Fleming's right hand rule, तो एक बार डिस्कस कर लेते हैं फ्लेमिंग राइट हैंड रूल को कैसे। दिस इज फोर्स या motion of conductor, this is magnetic field and this is the induced current, ठीक है, जो आपका middle finger that is induced current जो, ठीक है। तो अच्छा, तो अगर हम बात करें the induced EMF current flows, the induced current flows, the induced current flows Q to P and S to R. So during the first half rotation, the coil of the coil, the induced current flows in the direction SRQP with brush B1 acting positive and B2 acting as negative. बच्चों ये पूरी स्टेटमेंट को ना मैं समझा रहा हूँ, देखो पढ़ लेना, मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ तो समझ में आ जाएगा। देखो ध्यान से, पीक्यू गया नीचे, एसआर आया ऊपर, पीक्यू गया नीचे, एसआर आया ऊपर, एसआर आया ऊपर, पीक्यू गया नीचे, पीक्यू को देखेंगे, सिर्फ किसको देखेंगे, पीक्यू को देखेंगे, देख रहे हो। अच्छा, पीक्यू गया नीचे, मोशन नीचे, मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ नीचे गया, तो करंट की डायरेक्शन क्या हो गई, करंट डायरेक्शन क्या हो गया बच्चा, ये नीचे आ रहा है, ठीक है। तो बेसिकली इस तरीके से बाहर की तरफ है, दिस इज इस तरीके से पी क्यू, पी क्यू, तो ये नीचे चला गया। तो अगर आप इसमें left hand right hand rule लगाओगे तो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ जा रही है और ये नीचे चला गया, तो करंट की डायरेक्शन कैसे आई तो देखो, ठीक है, कोशिश करना हो जाएगा। तो this is your magnetic field direction and this is the induced current direction, और ये, ये एंड क्यू है, ये एंड पी है, और मोशन का हुआ नीचे। तो ध्यान से देखो तो कहाँ, कहाँ जा रहा है करंट, इस तरफ जा रहा है, तो क्यू से पी करंट आएगा पहले हाफ रोटेशन में, पहले हाफ रोटेशन में। और सिमिलरली इसी तरीके से एस आर ऊपर आ जाएगा तो इसमें इस तरफ जाएगी करंट की डायरेक्शन एस से आर। तो बेटा करंट कैसे इंड्यूस हुआ हो, S R Q P, current direction क्या होगी, एस आर क्यू पी, यही लिखा हुआ है S R, S R Q P. अच्छा अब क्या बोला है बेटा, अगर एस आर क्यू पी से करंट जा रहा है तो करंट यहां से produce, this is positive and this is negative, तो बी वन पॉजिटिव हो गया और बी टू नेगेटिव हो गया, बी वन पॉजिटिव हो गया और बी टू नेगेटिव हो गया। क्या समझ में आ रहा है? ठीक है, थोड़ा सा ध्यान लगाना है और कुछ भी नहीं। तो नेक्स्ट पार्ट में बात करते हैं वर्किंग। नेक्स्ट पार्ट में उल्टा हो जाएगा बच्चों, उल्टा हो जाएगा तो करंट डायरेक्शन उल्टी हो जाएगी, ठीक है, एक आधा ऐसे घुमा फिर दोबारा ऐसे घूमेगा, ठीक है। तो क्या हो गया, during the second half rotation तो side P Q moves upward और साइड एस आर मूव, अब जो पी क्यू नीचे गया तो ऊपर आ जाएगा, तो बी वन, बी वन पॉजिटिव था तो अब नेगेटिव हो जाएगा और बी टू पॉजिटिव नेगेटिव था तो अब पॉजिटिव हो जाएगा। तो इस तरीके से आपकी पोलैरिटी चेंज होती है। और यहाँ पे जो है क्या बोला है, in the end thus the direction of the current in the external circuit is reversed after every half cycle. हर एक हाफ साइकिल के बाद जो है करंट जो है वो रिवर्स होती रहती है, तो इसी तरीके से ऑल्टरनेटिंग करंट जनरेट होती है, ठीक है। तो क्या बात समझ में आ रही है आप लोगों को? ओके, तो जनरेटर ऐसे काम करता है। नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं, obtain the expression for the induced EMF. बच्चों आ जाओ, ईएमएफ इंड्यूस ऑब्टेन करेंगे। अच्छा मान लेते हैं कि फ्लक्स की अगर बात करें, magnetic flux that is B A cos theta, सभी जानते हैं बच्चे, ठीक है, where theta is the angle between the normal to the plane and magnetic field, plane के नॉर्मल से मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन का बीच में एंगल, ठीक है। मतलब अगर मान लो प्लेन ऐसा है, प्लेन इज दिस, प्लेन का एरिया वेक्टर इधर है और मैग्नेटिक फील्ड इधर है, तो this is the theta. Okay चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा तो मान लेते हैं एक और चीज क्या है बच्चों, एक तो कॉइल होती नहीं है, नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं एन, तो एन नंबर ऑफ टर्न्स तो एन आ जाएगा यहाँ पे। अच्छा तो बेटा इंड्यूस ईएमएफ का फॉर्मूला क्या होता है, minus of d phi M by d t. कौन कहता है ये? By Faraday's rule, Faraday's rule, ठीक है, या फैराडेज लॉ। तो माइनस ऑफ डिफरेंशिएट कर दोगे तो क्या आ जाएगा, N B A cos theta को डिफरेंशिएट करोगे बच्चा, कॉस थीटा की जगह इसको ऐसे भी लिख सकते हैं N A B cos omega T. क्यों कॉस ओमेगा टी? थीटा को cos omega t, theta is equal to omega t लिख सकते हैं। तो उसको डिफरेंशिएट करोगे तो minus sine omega t into omega, ठीक है। तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, एन ए बी ओमेगा। तो बच्चों यहाँ पे हमने करा E equals to minus of d phi M upon d t और N B A sine omega t, यहाँ पे इसको हमने डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो minus sine omega t into omega आ जाएगा और फिर इसको रीअरेंज कर लेंगे तो एन ए बी ओमेगा और साइन ओमेगा टी, ठीक है। अच्छा बेटा इसको ई नॉट बोलते हैं, पीक वैल्यू या maximum value of EMF, ठीक है, ऑल्टरनेटिंग ईएमएफ, और ई नॉट हो गया एन ए बी ओमेगा, और यहाँ से आपने एक्सप्रेशन निकाल लिया, यही आपने निकालना था, ठीक है, डिफ्रेंशिएट करना था सिंपली। ओके, तो चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन जाने से पहले देख लेते हैं कुछ रह तो नहीं गया है। ओके, यहाँ पे बोला था कि ये निकालना, निकाल दिया। अब बच्चों बोला is it possible, is it possible to generate EMF without rotating the coil? क्या ये संभव है कि बिना कॉइल को रोटेट करे, बिना कॉइल को रोटेट करे कि ईएमएफ जनरेट हो जाए? अगर है तो क्यों है, एक्सप्लेन करना, नहीं है तो क्यों नहीं है। तो बच्चों मैं कहूँगा हाँ है, जी हाँ है। मुझे किसी भी तरीके से फ्लक्स को चेंज करवाना है कॉइल में से, भले ही मैं कॉइल को रोटेट कराऊं या मैग्नेट को रोटेट कराऊं। क्यों बच्चों, आ जाओ बच्चों देखते हैं। इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, देखो पहले क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, आंसर लिखा हुआ है 32 का और का सी, 32 का और का सी। बच्चों क्या लिखा है, yes we can do it, we can do it. क्या बोला है, yes the generator would work if the coil were stationary and the pole pieces are rotated together with the same speed, because this will also bring about the necessary flux change. This will also bring about the necessary flux change. अगर मैं सिर्फ और सिर्फ कॉइल को रोटेट नहीं करूं, मतलब, अ, कॉइल को रोक दूं और मैग्नेट को रोटेट करूं, पोल पीसेस को, ठीक है, तो भी फ्लक्स चेंज होगा। और फ्लक्स चेंज होगा तो क्या होने वाला है, फ्लक्स चेंज होगा तो हमको जो है मिल जाएगा ईएमएफ, ठीक है। चलिए तो सारे पार्ट खत्म हो गए यहाँ पे। ओके, 32 का ए बी दोनों कर लिया है बच्चों। अब रह गया लास्ट क्वेश्चन पेपर का last question, question number 33। Question number 33, उसका ए पार्ट क्या बोला, डिफाइन वेव फ्रंट। बच्चों वेव फ्रंट क्या होता है, वेव ऑप्टिक्स से सवाल पूछा गया है, तो वेव फ्रंट क्या होता है? A wave front is defined as, a wave front is defined as the continuous locus of all such particles of the medium which are vibrating in the same phase at any instant. मतलब एक वेव फ्रंट क्या होता है, it is a continuous locus of all such particles. एक पार्टिकल्स का समूह, समूह मतलब ग्रुप, ग्रुप ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है, लोकस मतलब ग्रुप ऑफ पार्टिकल्स, समूह, उनका समूह जो, मतलब एक पार्टिकल्स का ग्रुप किसी भी मीडियम में जो वाइब्रेट कर रहा हो सेम फेज में, that are vibrating in same phase. Same phase का क्या मतलब है कि हर एक पार्टिकल का जो फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन है वो सेम हो रहा होगा, ठीक है। तो ऐसा एक पार्टिकल के ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, वेव फ्रंट, ठीक है। इसको समझने का बहुत अच्छा तरीका यह है कि अगर पानी में पत्थर फेंक दिया तो पानी में क्या होता है, लहरें, तरंग, ठीक है, वेव्स प्रोड्यूस हो जाती है। तो बच्चों होता क्या है कि जैसे ही पानी में पत्थर डाला तो पानी के मॉलिक्यूल्स गए नीचे और फिर गए ऊपर, तो बेटा एक साथ नीचे आ रहे हैं, तो all the particles are moving downward with the same speed, they are in same phase, they are in same phase, और एक ही साथ ऊपर आते हैं। तो जैसे वो नीचे जा रहे होते हैं तो पानी ऐसे जा रहा होता है, जैसे ऊपर आ रहे होते हैं तो इस तरीके से पानी जा रहा होता है, ठीक है ना। पत्थर डालने पे लहरें बनती है ना, तो इसी तरीके से होता है। तो डिस्टर्बेंस, वेव्स, ठीक है। तो वो जो पार्टिकल्स का समूह जो ऊपर आया, जो ऊपर आया जो नीचे गए एक साथ, मतलब एक साथ वाइब्रेट कर रहे हैं, तो उस पार्टिकल्स के लोकस को हम क्या बोलेंगे, उस पार्टिकल के लोकस को बोलेंगे वेवफ्रंट। समझ में आ गया? अच्छा, तो सर इसका मतलब कि एक पॉइंट सोर्स से अगर लाइट जाए तो लाइट यहाँ जा रही है, लाइट यहाँ जा रही है, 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 दसों दिशाओं में जा रही है। तो दसों दिशाओं में जा रही है तो सर पार्टिकल्स कैसे बोलेंगे वेवफ्रंट? बेटा वेवफ्रंट ऐसे बन जाएगा, ऐसे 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 ऐसे, किसी पॉइंट में वेवफ्रंट बना लो तो इसका मतलब क्या है, सारे के सारे पार्टिकल्स यहाँ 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 यहाँ, हर एक पॉइंट पे सब सेम फेज में वाइब्रेट कर रहे होंगे। तो बात समझ में आ गई आप लोगों को, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा। आगे बढ़ते हैं बी पार्ट पे। बेटा बी पार्ट में क्या बोला, draw the diagram to show the shape of plane wave front, plane wave front as they pass through a thin prism. अगर एक थिन प्रिज्म से पास करती है, और बी क्या बोला है, अ थिन कॉन्वेक्स लेंस, और state the nature of the refracted wave front. Okay, कैसे करना है, कैसे करेंगे सर, कैसे करेंगे बच्चों? बोला है अगर कोई रे, बी वाले पार्ट पे आते हैं, बी वाले पार्ट पे, तो अगर कोई रे जो कोई वेवफ्रंट जो है, प्लेन वेवफ्रंट जो है, प्लेन वेवफ्रंट जो है किसी प्रिज्म से पास करती है तो उसके बाहर जो वेवफ्रंट जाएगी, जो रिफ्रैक्टेड वेवफ्रंट आएगी वो कैसे आएगी? देखो बेटा देखो, अगर मैं प्रिज्म बनाता हूं, एक प्रिज्म बना दिया हमने, ठीक है, this is all, this is this is prism, ठीक है। तो यहां से मैंने बोला, क्या बोला कि यहां से बच्चे प्लेन वेवफ्रंट ले लो, प्लेन वेवफ्रंट, प्लेन बेटा रे ऑफ लाइट ले लेते हैं, रे ऑफ लाइट ले लेते हैं, समझने में आसानी होगी। बेटा रे ऑफ लाइट अगर प्लेन जा रही है ऐसे, तो हमें नहीं पता अंदर कैसे हो रही है, मैं सीधा सीधा बना रहा हूं, ऐसे जा रही है बाहर। बेटा ऐसी तो आती है, अरे ऐसी आती है ना, ऐसे जाती है। तो अगर रेस बना दिया तो बच्चों सबसे बढ़िया तरीका है, सबसे बढ़िया तरीका, बेहतरीन तरीका, अगर रेस बना दो तो रेस के परपेंडिकुलर बना दो, क्या वेवफ्रंट, परपेंडिकुलर क्या बना देंगे, वेवफ्रंट बना देंगे, तो बना देते हैं। ये आ गया प्लेन वेवफ्रंट, और बेटा यहां से ऐसे चली जाएंगी, ये भी प्लेन ही जाएंगी, ठीक है। तो ये आपने वेवफ्रंट बना दिया, दो चार और बनाना चाहते हो तो बना लो। This is a plane wavefront, incident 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 plane wavefront, और दिस इज अ ट्रांसमिटेड या रिफ्रैक्टेड ट्रांसमिटेड प्लेन वेवफ्रंट।
ठीक है बेटा, राइटिंग में मत जाना, समझ में आना चाहिए, ठीक है। ओके तो चलिए, तो प्रिज्म का बना लिया हम लोगों ने, बहुत बढ़िया। अच्छा अगला वाला, अगला वाला पार्ट क्या बोला है, अगला वाला वाला है, वाला वाला है, हम्म, कॉन्वेक्स लेंस। कॉन्वेक्स लेंस से कैसे जाएगी सर? कॉन्वेक्स बेटा नेचर बोला था, नेचर, नेचर और रिफ्रैक्टेड वेवफ्रंट स्टेट करना है, तो इसलिए, इसलिए मैंने इतना इतना लिखा है यहाँ पे, इसलिए लिखा है ट्रांसमिटेड वेवफ्रंट, ठीक है। इसको एक्सप्लेन भी करना है, मतलब उसको बताने की कौन सा है, स्फेरिकल है, ट्रांसमिटेड है, सिलिंड्रिकल है, प्लेन वेवफ्रंट है, तीन टाइप के तो होते हैं वेवफ्रंट। चलो आगे बढ़ते हैं, कॉन्वेक्स लेंस की बात करते हैं बच्चों। कॉन्वेक्स लेंस आ जाओ, कहाँ बनाए सर? यहाँ बनाए थे बेटा। कॉन्वेक्स लेंस ऐसा दिखता है, ठीक है। तो बेटा इसका फोकस मान लेते हैं ये है, तो थोड़ा दूर बनाते हैं फोकस, तो मजा आ जाएगा, थोड़ा मजा आ जाएगा। फोकस थोड़ा दूर बनाइए, अभी समझ में आ जाएगा क्यों मजा आ जाएगा। तो ये हमने, ये हमने ऐसे कर दिया। तो अभी क्या सिखाया, अभी क्या सिखाया बेटा, पहले क्या बना लो, पहले रेज बना लो, क्या बना लो, रेज। तो सर अगर पैरेलल रेज जाती है, अगर पैरेलल रेज जाती है तो मीट करेंगे कहाँ पे, they will meet at focus, they will meet at focus, ठीक है। तो फोकस से मीट कर गई। अच्छा तो वेव फ्रंट कैसे बनेगा सर? वेव फ्रंट बेटा ये आएगा प्लेन वेव फ्रंट, ठीक है, और मीट कर रही है यहाँ पे, they are converging, they are converging बच्चों, कन्वर्जिंग मतलब स्फेरिकल वेव फ्रंट बनेंगी, ऐसे ऐसे ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ऐसे करके बनते बनते यहाँ पे बुझ जाएगी, दिया जो है बुझ जाएगा, ठीक है। तो this is your plane wave front, plane बेटा वेव फ्रंट को डब्ल्यू एफ लिख देता हूं, डब्ल्यू एफ, और this is your converging, converging spherical wave front, W F, W F, ठीक है, डब्ल्यू एफ, ओके। तो कन्वर्जिंग वेव फ्रंट समझ में आ गया, तो इतना करना था। अच्छा बी वाला पार्ट भी हमने कर दिया है। अच्छा, verify Snell's law of refraction using Huygens principle. Huygens principle का यूज इस्तेमाल करके, इस्तेमाल करके क्या करना है हमको, स्नेल्स लॉ को वेरीफाई करना है। तो बच्चा ध्यान देना है इस पर, टाइम लगेगा इसमें, थोड़ा सा, थोड़ा सा लगेगा टाइम। ओके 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 ओके, तो बच्चों यहीं कर लेते हैं, जगह भले ही थोड़ी कम हो पर कोई बात नहीं, वी कैन एडजस्ट। तो ह्यूजेंस प्रिंसिपल का इस्तेमाल करके बनाते हैं हम क्या, इसका सी वाला पार्ट करते हैं, सी वाला पार्ट। अच्छा हमने क्या बना दिया, इंटरफेस बना दिया, इंटरफेस बना दिया, ठीक है। अच्छा तो ये आपका, अ, रेयरर मीडियम, रेयर, और ये आपका डेंसर मीडियम, डेंसर टू। यहाँ पे लाइट की स्पीड we one, यहाँ पे लाइट की स्पीड we to, कोई दिक्कत? नो दिक्कत बेटा। रेयरर मीडियम है, यहाँ पे we one, यहाँ पे we to light की स्पीड, ठीक है। चलो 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 आगे। अच्छा तो सर अब क्या होगा, हमने बनाया एक इंसिडेंट प्लेन वेव फ्रंट बना लेते हैं, इंसिडेंट प्लेन वेव फ्रंट, ठीक है, जिसका नाम क्या है, ए बी, ठीक है। अच्छा तो सर यहाँ पे क्या बनाते हैं, यहाँ पे एक नॉर्मल बनाते हैं, यहाँ पे एक नॉर्मल बना देते हैं। अच्छा तो बेटा इस वाले ध्यान से देखना, इस वाले वेव को, मतलब यहाँ पे जो डिस्टर्बेंस है वो यहाँ पे जाएगी, ठीक है, मतलब जो ये वाला डिस्टर्बेंस है पहले पहुँचा, तो इस वाले डिस्टर्बेंस को यहाँ पे जाने में दूसरे वाले मीडियम में मान लो इस पॉइंट तक गई, यहाँ पे गई, यहाँ पे जितना टाइम लगा, टी टाइम लगा, ठीक है, तो इस पॉइंट को यहाँ पहुँचने में उतना टाइम लगेगा। मान लेते हैं कि ये बी पॉइंट यहाँ पे जितने देर में पहुंचेगा, मतलब the disturbance at point A जितनी देर में यहाँ पहुंचेगा उतनी देर में बी पॉइंट यहाँ पहुँच जाएगा, ठीक है। तो जो रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट होगी, जो कौन सी रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट जो होगी वो कैसे होगी, वो कुछ इस तरीके से होगी, ऐसे, ठीक है। ये आपका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बनेगा, ये आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस बनेगा। This is your incident, incident W F wave front, और this is your refracted, refracted W F wave front, ठीक है। अच्छा, तो वैसे हम क्या बोलते थे, वैसे हम बोलते थे कि सर ये वाला अगर रे है, ये रे है, this is your angle of refraction, और एक और रे बना लेते हैं बाकी यहाँ से, रे परपेंडिकुलर होती है वेव फ्रंट के, ये आपकी इंसिडेंट रे हो गई, और यहाँ से अगर मैं ड्रॉ करूँ तो ये, तो ये आपकी इंसिडेंट रे हो गई, ऐसे आ रही है, ठीक है। तो डन। तो बेटा ए इस पॉइंट को बोल देते हैं डी और ए इसको सी बोल देते हैं, ओके ओके। और ये आपका क्या हो जाएगा, this is your angle of incidence, ठीक है। तो हमको स्नेल्स लॉ प्रूफ करना है। बेटा एक चीज यहाँ पे ध्यान देनी है, अभी मैंने एक चीज आपको बताई थी, क्या क्या बताई थी यहाँ पे कि, कि बच्चों कि जितनी देर ये जो रे है ए से डी पहुंचेगा उतनी देर में बी से सी पहुंचेगा। इस वाले मीडियम में स्पीड कितनी है, we one, तो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में वी वन टी, इस एडी का डिस्टेंस कितना हो गया वी वन टी, और बी से सी जाने में वी टू टी। क्या बात समझ में आ रही है, क्योंकि इस वाले मीडियम में लाइट की स्पीड कितनी है we to. क्या बात समझ में आ गया, बहुत बढ़िया बेटा। एडी की लेंथ कितनी हो गई, स्पीड इंटू टाइम, और बीसी की लेंथ कितनी हो गई, स्पीड इंटू टाइम, ठीक है। तो अब अगर हम देखें तो बेटा ये भी 90 डिग्री बनेगा और ये भी 90 डिग्री बनेगा। क्यों बनेगा, क्यों बनेगा बेटा, ये आपका रे है तो इसको थोड़ा ऐसे बना लेते हैं तो आपको और क्लियर हो जाएगा। आप सोचोगे कि this is nothing, this is just a ray, ठीक है, ये ऐसे जा रही है, रे है, ये रिफ्रैक्टेड रे है, ठीक है। अच्छा, तो अब आते हैं बेटा, दो ट्रायंगल दिख रहा होगा, अगर आप ये वाला ट्रायंगल देखो, ठीक है, तो यहाँ से अगर आप साइन आई निकालो, साइन आई, अब बोलोगे सर 90 क्यों होगा बेटा, वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर होती है रे, वेव, वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर होती है रे, ठीक है। तो साइन अगर आई निकाल लूँ तो साइन आई क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो परपेंडिकुलर क्या है, perpendicular is V one T, V one T upon hypotenuse कितना है, बी डी।
और साइन आर अगर निकालो, साइन आर, ठीक है, तो इसको भी अपॉन में लिख देते हैं। साइन आर कितना हो जाएगा बेटा, ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, this is perpendicular V two T और हाइपोटेन्यूज बी डी अपॉन में बी डी, ठीक है। ये इतनी लंबी लाइन क्यों खींच दी, ये लाइन को ज्यादा नहीं खींच दी, इसको डिवाइड में डिवाइड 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 डिवाइड, ठीक है। तो सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा बेटा जी, सॉल्व करेंगे तो बी डी से बी डी कट जाएगा, तो ये उल्टा हो गया आपका, तो sine I upon sine R, sine I upon sine R कितना हो गया, this is और V one upon V two, ठीक है, V one upon V two आ गया, मतलब इस वाले मीडियम में refractive index upon, sorry velocity upon इस वाले मीडियम में वेलोसिटी। तो बच्चे एक चीज आप लोगों ने नोट, आप लोगों को पता होगी कि वेलोसिटी जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो होता है सी अपॉन वी, मतलब refractive index of medium is velocity of medium, they are in inversely proportional. तो इसका मतलब यहां पे V one by V two का मतलब सिंपली है क्या, mu two by mu one, और mu two by mu one का मतलब क्या है, this is the refractive index of the second medium, ठीक है। तो यहां से हम यहां आ रहे हैं तो हम लिख रहे हैं sine I upon sine R is equal to mu two one, ठीक है। This is what, this is what, this is nothing, this is just Snell's law. ये तो आपका स्नेल्स लॉ कहता है, स्नेल्स लॉ। स्नेल्स लॉ क्या कहता है कि sine of angle of incidence upon sine of angle of refraction is equals to refractive index of the medium, denser medium, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम हमने निकाल दिया। क्या बात समझ में आ गई? चलिए तो बहुत ही बढ़िया बच्चों, यहाँ पे हमने जो है 33 क्वेश्चन कर लिया है। अब इसका बस और पार्ट करना रह गया, बस इसका और पार्ट करना रह गया। देखेंगे क्या पूछा है। State two main consideration taken into account while choosing the objective of astronomical telescope. जब भी हम एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप बनाते हैं तो हमें दो चीजें क्या ध्यान देनी होती है उसके ऑब्जेक्टिव के बारे में। बच्चा ऑब्जेक्टिव की जो फोकल लेंथ होती है वो क्या होती है, वो बहुत बड़ी होती है। कब? जब वो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप की हम बात कर रहे हैं। जब हम एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप की बात करें उसका ऑब्जेक्टिव का फोकल लेंथ बहुत बड़ा होता है और उसका अपेर्चर भी बहुत बड़ा होता है। अपेर्चर देखो यही लिखा है, it is a convex lens of large focal length, convex lens of large focal length and aperture, का अपर्चर बहुत ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। आईपीस से फोकल लेंथ जो होती है ऑब्जेक्टिव की बड़ी होती है एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप में और उसका अपर्चर भी बड़ा होता है। अपर्चर बड़ा होने का क्या रीजन है, the aperture of the objective is taken large so that it gather sufficient light from the distant object. Sufficient light वो गैदर कर सके डिस्टेंट ऑब्जेक्ट से। एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप किस लिए यूज होता है, हेवनली बॉडीज को देखने के लिए इस्तेमाल होता है, for example sun, planets, moon, ये सब, ठीक है। तो जो लाइट है वो गैदर कर सके ज्यादा और आपको इल्यूमिनेटेड इमेज दिख पाए, एक अच्छी सी इमेज आपको दिख पाए, ठीक है। चलिए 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 तो अगले वाले पार्ट पे चलते हैं। Draw ray diagram of reflecting type telescope. बच्चा किसी भी किसी भी रिफ्लेक्टिंग टाइप टेलीस्कोप का बना सकते हो, दो टाइप के आपके सिलेबस में है, न्यूटोनियन और Cassegrain reflecting type telescope, Cassegrain. और स्टेट इट्स मैग्नीफाइंग पावर, उसकी मैग्नीफाइंग पावर ही बतानी है बच्चों। तो मैं कैसेग्रेन रिफ्लेक्टिंग टाइप टेलीस्कोप बना रहा हूँ, C A double S E R A G I N, Cassegrain reflecting, reflecting telescope, ठीक है, कैसेग्रेन रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप। तो क्या बोलता है ये, कैसा बनता है बेटा? रे डायग्राम ड्रॉ करना और कुछ भी नहीं करना हमने, रे डायग्राम ड्रॉ करना है। तो बेटा ये क्या करता है, इस तरीके से आपने दो सपोर्ट ले लिया, दो ले लिया क्या, सपोर्ट, सपोर्ट, ओके, यू छोड़ दिया और यू, ठीक है, बीच में एक होल होगा, छोटा सा होल यहाँ पे, और ये कौन सा मिरर है, पैराबोलॉइडल ऑब्जेक्टिव मिरर। वीडियो स्लो लग रही है तो फास्ट करके देख लेना, पैराबोलॉइडल ऑब्जेक्टिव मिरर, ठीक है। अच्छा तो बेटा इसका ना फोकस होता है, एक पैराबोलॉइडल मिरर है तो इसका समवेयर मान लो यहाँ पे फोकस है और उसके बीच में हम एक छोटा सा मिरर और लगा देते हैं, कॉन्वेक्स मिरर। तो मान लो कि रेज आ रही है इन्फिनिटी से, डिस्टेंस से रेज आ रही है ऐसे, तो कहाँ मीट करेंगी, they will meet somewhere here, ठीक है। तो इसके बीच में एक फोकस, एक कॉन्वेक्स मिरर लगा दिया जाता है। तो कॉन्वेक्स मिरर लगा दिया जाता है तो क्या हो जाता है सिचुएशन, सिचुएशन कुछ ऐसी हो जाती है कि मिरर को मुझे चेंज नहीं कर लेना चाहिए, कि कलर चेंज कर लेते हैं, और जब बहुत सारे कलर्स हैं तो हम इस्तेमाल कर सकते हैं बहुत सारे कलर्स का। ये हमने मिरर बना लिया, कॉन्वेक्स मिरर, और यहाँ से जो है रेज अब आ रही है यहाँ पे, they are meeting here, they are meeting here, ठीक है। तो बेसिकली उनको कन्वर्ज यहाँ होना चाहिए फोकस पे, बट फोकस से पहले ही उसके पास में कॉन्वेक्स मिरर रख दिया जाता है। एक कॉन्वेक्स मिरर रख दिया जाता है तो उसको सेकेंडरी मिरर हम बोलेंगे, ठीक है। और ये प्राइमरी, तो होता क्या है, जो रेज है अब यहाँ से ऐसे जाती है यहाँ, और यहाँ से फिर ऐसे जाती है, तो इस तरीके से जाके यहाँ पे मर्ज करती है। और यहाँ पे हम क्या लगा देते हैं, इसके जस्ट बाहर एक आईपीस लगा देते हैं, आईपीस, ठीक है। तो यहाँ मान लो आईपीस लग गया, तो यहाँ से आप देख रहे हो। तो इस तरीके से आप बना सकते हो एक reflecting type telescope. This is what secondary mirror, convex mirror होता है ये, और this is primary mirror, paraboloidal objective mirror, ठीक है। तो ये है रे डायग्राम, और rays are coming from distant, जो भी लेबलिंग आपको करनी है आप कर दीजिए। Rays are coming from distant, ठीक है। टेलीस्कोप है तो दूर की चीजों को देखने के इस्तेमाल किया जाता है, तो आईपीस और इस तरीके से जो है आपका इमेज बनता है। तो इतना ही करना था इस पे। और इसकी मैग्नीफाइंग पावर को स्टेट करने को बोला बेटा, मैग्नीफाइंग पावर की अगर स्टेटमेंट लिखनी है किसी भी टेलीस्कोप की तो बहुत सिंपल है कि हम क्या लिखते हैं, beta upon alpha, M is equals to magnifying power is equals to beta upon alpha. अब बीटा क्या होता है, beta is the angle subtended by the image at eye, और अल्फा होता है angle subtended by the object at eye, ठीक है। बट यहाँ पे इसकी मैग्निफिकेशन अगर लिखना चाहो तो सिंपली जिसका एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप की जितनी होती है उतनी होती है इसकी भी, तो F naught upon F E, ठीक है, ठीक है, this is objective and this is eyepiece, objective and eyepiece, ठीक है। आईपीस का फोकल लेंथ होता है ऑब्जेक्टिव अपॉन आईपीस, और फिर one plus F E upon D. तो ये वाला मैग्नीफाइंग पावर हम कब लेते हैं, ये मैग्नीफाइंग पावर कब, कब ये मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला हम कब यूज करते हैं, जब इमेज कहाँ बनती है, डी पे बनती है, डी पे, डी मतलब 25 सेंटीमीटर पे इमेज बनती है, ठीक है। और जब इन्फिनिटी पे बनती है इमेज, इन्फिनिटी पे बोल रहा हूं मैं, लिख नहीं रहा हूं, ठीक है, इन्फिनिटी पे बनती है तो क्या होता है, M is equals to F naught by F E, ठीक है। तो ये मैग्नीफाइंग पावर होती है कासेग्रीन टेलीस्कोप की, ठीक है बच्चों। चलिए तो अगला सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट पार्ट क्या बोला है, state the advantages of reflecting type telescope over the refracting type telescope. दो टाइप के टेलीस्कोप होते हैं, रिफ्लेक्टिंग और रिफ्रैक्टिंग। रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप कौन से होते हैं, जो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप हो गया और टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप है, ये रिफ्रैक्टिंग होते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें इनको बताना है बच्चों एडवांटेज क्या होता है रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप का ओवर रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप। तो पहला क्या लिखा है, a concave mirror of large aperture has high gathering power and absorb very less amount of light. अगर एक मिरर यूज करते हो, कंकेव मिरर, बच्चों अगर आपने Newtonian, Newton's reflecting type telescope देखा होगा तो वो कंकेव मिरर का इस्तेमाल करते हैं, तो उसकी जो अपर्चर होता है ज्यादा होता है, वो लाइट को अब्सॉर्ब कम करते हैं, लाइट को अब्सॉर्ब कम करते हैं। Then the lenses of larger aperture, lenses light को ज्यादा अब्सॉर्ब करते हैं। Then the final image formed in reflecting type telescope is very bright. तो रिफ्लेक्टिंग टाइप टेलीस्कोप में जो फाइनल इमेज फॉर्म होती है काफी ज्यादा ब्राइट प्रोड्यूस होती है, फॉर्म होती है। सो इवन वेरी डिस्टेंट और faint stars can be seen viewed, ठीक है, तो stars can be easily viewed. जो भी आपके जो स्टार्स हैं जो बहुत दूर हैं जिनसे लाइट कम भी आ रही है तो वो भी आपको अच्छे से व्यू हो जाती है from, from which telescope, from reflecting type telescope. Clear? Okay, next point is what, due to large aperture of mirror used the reflecting type telescope have high resolving power.
मिरर का लार्ज अपर्चर होने की वजह से जो है उसकी रिजॉल्विंग पावर क्या जो होती है वो बहुत हाई होती है। As the objective is a mirror, objective जो मिरर है not a lens, it is free from chromatic aberration. Chromatic aberration, ठीक है, किससे फ्री होती है? क्रोमेटिक एबरेशन। बच्चों क्रोमेटिक एबरेशन क्या होती है? अगर कोई इमेज होती है, लिखा भी हुआ है formation of coloured image of white object, अगर व्हाइट ऑब्जेक्ट है तो उसकी जो है लेंसेज से क्या होता है, डिस्पर्जन हो जाता है, तो अलग-अलग कलर्स में दिखने लगती है, तो पर ये चीज आपके मिरर में नहीं होती है। तो चलिए बच्चों इसी के साथ जो है यहाँ पे आप हमने जो है यहाँ पे इसको खत्म कर लिया है। जितने भी आपके क्वेश्चन पूछे थे 33 का और का सी पार्ट भी हमने कर दिया है, और 33 क्वेश्चन में जो 33 वाला क्वेश्चन है उसका और पार्ट में इतना ही था। तो इसी के साथ बच्चों पूरा का पूरा जो Latest sample paper है वो हमने यहाँ पे सॉल्व कर दिया है विद डिटेल्ड सॉल्यूशन। अगर आप Section A B C D E की बात करो, सबके सब यहाँ पे हो चुके हैं। अपने फ्रेंड्स को शेयर करो बच्चों, मेंटी क्विज करवा रहे हो उसे आके खेलो, ठीक है। तो अपने फ्रेंड्स को वीडियो शेयर करो, उनको भी हेल्प होगी, ठीक है। तो जाने से पहले जो है चैनल को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, अब तक के लिए बाय बाय।